जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं professional examination board, Madhya Pradesh कर्मचारी चयन मंडल भोपाल द्वारा आयोजित तकनीकी सेवा शिक्षा कौशल विकास रोजगार विभाग के अंतर्गत आईटीआई में प्रशिक्षण अधिकारी के पदों की भर्ती चयन परीक्षा 2022 एक भर्ती निकली है जो मध्य प्रदेश के मूल निवासी के लिए ही है, जिसकी प्रारंभ तारीख एक ग्यारह दो हज़ार बाईस से प्रारंभ हो गई है। अंतिम तारीख पंद्रह ग्यारह दो हज़ार बाईस है। एक ग्यारह दो हज़ार बाईस से ही आप संशोधन कर सकते हैं, फॉर्म के अंदर कुछ करेक्शन करना हो तो। बीस ग्यारह दो हज़ार बाईस अंतिम तारीख रहेगी संशोधन की। सोलह बारह दो हज़ार बाईस आपका जो है एग्ज़ाम डेट रहेगा। जनरल के लिए पाँच सौ, S T S C O B C के लिए दो सौ पचास एवं साठ रुपये आपका एम पी ऑनलाइन शुल्क रहेगा, बीस रुपये आपका सिटीजन चार्ज रहता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपका गवर्नमेंट के द्वारा जो आपको आरक्षण दिया जाता है उसके पूरे वर्णन किया गया है। अनुसूचित जाति के लिए बीस प्रतिशत का दिया गया है, अनुसूचित जनजाति बीस प्रतिशत, अनुसूचित जाति सोलह प्रतिशत, अन्य पिछड़ा वर्ग सत्ताईस प्रतिशत, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए दस प्रतिशत का आरक्षण रहेगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, एज का वर्गीकरण। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग से भरे जाने वाले पदों पर राजपत्रित और अराजपत्रित के लिए कौन-कौन सी सीधी भर्ती है, क्या-क्या उम्र रहेगी। खुली प्रतियोगिता के लिए इक्कीस से चालीस वर्ष का आपका जो है एज रहेगा। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं स्वयंसेवी मंडल सभी के लिए इक्कीस से पैंतालीस साल का उम्र रहेगा, पाँच साल की इसमें छूट दी गई है। लोक सेवा आयोग की चतुर्थ श्रेणी के लिए अधिकतम उम्र और कम से कम उम्र अट्ठारह से अट्ठारह से चालीस वर्ष की उम्र रखी गई। अट्ठारह से पैंतीस साल तक की उम्र मिनिमम रहेगी, मैक्सिमम रहेगी, पाँच साल की छूट दी जाएगी। रिक्त पदों का विवरण टोटल ये रहेगा। इसमें टोटल तीन सौ पाँच भर्ती रहेगी। सीधी भर्ती के लिए दो सौ चौवालीस है और आरक्षित सीट के लिए इकसठ। आगे बढ़ते हैं, ये सारे आपके पद नाम रहेंगे, कौन-कौन से पद पे कहाँ-कहाँ कितनी कितनी वैकेंसियाँ हैं, कौन-कौन सी एजुकेशन रहेगी, ये पदभार टोटल हम आपको यहाँ से चलते हैं। आगे बढ़ते हैं, पद नाम, वेतन एवं शैक्षणिक योग्यता। सबसे पहले देखते हैं पोस्ट कार्ड जीरो वन, प्रशिक्षण अधिकारी इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, कुल पद बीस रहेगा। इसमें दसवीं एवं ग्यारहवीं N C V T S C V T के साथ उत्तीर्ण होना कंपलसरी है। अप्रेंटिस परीक्षा उत्तीर्ण होना कंपलसरी रहेगा। इसके अथवा में दिया गया है हाई स्कूल परीक्षा होना अनिवार्य है। N C V T S C V T से दो वर्ष का पाठ्यक्रम होना अनिवार्य रहेगा। मल्टी स्क्रीनिंग कोर्स का कोई सा भी हो, दो वर्षीय होना अनिवार्य है। इसके अथवा में है यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी एक विषय में, ये सारे विषय दे दिए गए हैं, इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल सिस्टम, ये इलेक्ट्रॉनिक हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, इनमें स्नातक उपाधि या फिर डिप्लोमा होना अनिवार्य है। इनमें से फिर से सुन लीजिए, स्नातक उपाधि या डिप्लोमा अनिवार्य है। आगे बढ़ते हैं। पोस्ट कार्ड दो, प्रशिक्षण अधिकारी डीजल मैकेनिक, इसमें कुल पद आपके चालीस रहेंगे। शैक्षणिक योग्यता दसवीं ग्यारहवीं N C V T S C V T के साथ उत्तीर्ण होना अनिवार्य रहेगा। अप्रेंटिस परीक्षा होना अनिवार्य है। इसमें एक चीज़ जोड़ी गई है, लाइट मोटर व्हीकल का ड्राइविंग लाइसेंस होना अनिवार्य रहेगा। अथवा में क्या है, हाई स्कूल समकक्ष पुराने पाठ्यक्रम से ग्यारह वर्ष ग्यारहवीं परीक्षा उत्तीर्ण के साथ सेंटर मल्टी स्क्रीनिंग कोर्स होना, N C V T S C V T के साथ दो वर्षीय पाठ्यक्रम होना अनिवार्य है एवं लाइट मोटर व्हीकल का ड्राइविंग लाइसेंस होना कंपलसरी रहेगा। आगे बढ़ते हैं, इसके अथवा में क्या है, यूजीसी से मान्यता प्राप्त किसी भी बोर्ड से ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग टेक, टेक्नोलॉजी में स्नातक उपाधि दोनों में से एक चीज़ होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, पोस्ट कार्ड थ्री, प्रशिक्षण अधिकारी रेफ्रिजरेशन एवं तथा एयर कंडीशनर मैकेनिक, कुल पद ग्यारह है इसमें। शैक्षणिक योग्यता समझते हैं, दसवीं ग्यारहवीं वही आपका N C V T S C V T के साथ होना ज़रूरी है। रेफ्रिजरेशन एवं एयर कंडीशनर के ट्रेड से आपको पास होना अनिवार्य रहेगा। फिर से समझ लीजिए, रेफ्रिजरेटर या एयर कंडीशनर के साथ होना अनिवार्य है। इसके अथवा में रहेगा हाई स्कूल से आपका जो है रेफ्रिजरेटर या कंडीशनर सेक्टर में मल्टी स्क्रीनिंग के साथ कोर्स में दो वर्षीय पाठ्यक्रम उत्तीर्ण होना अनिवार्य रहेगा। आगे बढ़ते हैं, इसके अथवा में क्या है, ITI यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से मैकेनिकल आरसी से इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी में स्नातक उपाधि एवं पॉलिटेक्निक से डिप्लोमा उत्तीर्ण होना, इन दोनों में से कोई सा भी, या तो डिप्लोमा हो या फिर उपाधि हो, दोनों में से कुछ भी हो तो चलेगा। आगे बढ़ते हैं, पोस्ट कार्ड फोर, सीधी भर्ती, प्रशिक्षण अधिकारी ड्राफ्टमैन मैकेनिकल, कुल सात पद रहेगा इसमें। इसकी एजुकेशन डिटेल समझते हैं।
दसवीं, ग्यारहवीं N C V T S C V T के साथ उत्तीर्ण होना कंपल्सरी है एवं अप्रेंटिस परीक्षा उत्तीर्ण होना कंपलसरी रहेगा। यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से इनमें से कोई सा भी एक किसी भी सब्जेक्ट में आपके पास स्नातक उपाधि या पॉलिटेक्निक डिप्लोमा होना अनिवार्य रहेगा। देख लीजिए स्क्रीन के ऊपर किसी भी एक चीज़ में से एक आपको होना अनिवार्य रहेगा। आगे बढ़ते हैं। पोस्ट कार्ड फाइव, ये पोस्ट कार्ड का नाम रहता है अलग अलग उसमें दिया गया है। प्रशिक्षण अधिकारी ड्राफ्टमैन सिविल, कुल पद उन्नीस रहेगा। शैक्षणिक योग्यता समझते हैं। हाई हाई स्कूल यानी कि दसवीं ग्यारहवीं N C V T S C V T के साथ उत्तीर्ण होना, अप्रेंटिस परीक्षा उत्तीर्ण होना कंपलसरी रहेगा। अथवा में है इसका यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से इनमें से किसी भी एक चीज़ में आपका स्नातक उपाधि होना या डिप्लोमा होना, यानी कि सिविल कंस्ट्रक्शन, इंजीनियरिंग, प्लानिंग वगैरह वगैरह, इनमें से किसी भी एक चीज़ में आपका उपाधि या डिप्लोमा होना अनिवार्य रहेगा। आगे बढ़ते हैं अगली पोस्ट, पोस्ट कार्ड सिक्स, सीधी भर्ती, प्रशिक्षण अधिकारी इलेक्ट्रीशियन, कुल अड़तालीस पद रहेंगे। हाई स्कूल यानी कि दसवीं या ग्यारहवीं N C V T S C V T के साथ उत्तीर्ण होना अनिवार्य है संबंधित ट्रेड से। अथवा में रहेगा इलेक्ट्रीशियन वायरमैन ट्रेड का पुरानी पद्धति से या तो आपके पास दो वर्षीय डिप्लोमा हो या इलेक्ट्रिकल सेक्टर में N C V T S C V T से, इलेक्ट्रिकल सेक्टर में N C V T S C V T से दो वर्षीय मल्टी सिलेक्शन पाठ्यक्रम में उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। इसके अथवा में एक और है, यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि एवं डिप्लोमा होना अति उत्तीर्ण होना अनिवार्य रहेगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगली पोस्ट के लिए। पोस्ट कार्ड सेवन, सीधी भर्ती प्रशिक्षण कंप्यूटर। अब ये यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान देना, प्रशिक्षण अधिकारी कंप्यूटर ऑपरेटर एवं प्रोग्रामिंग असिस्टेंट, बहुत अच्छी पोस्ट है। कुल अड़तालीस पद रहेंगे इसमें। दसवीं ग्यारहवीं N C T S C V T से होना अनिवार्य रहेगा। इसके साथ में P G D C A या यू जी सी से मान्यता प्राप्त किसी भी यूनिवर्सिटी से D I A C C या P G D C A का सर्टिफिकेट उत्तीर्ण होना अनिवार्य रहेगा। ये आपका जो है कंप्यूटर प्रोग्रामिंग का पोस्ट है। आगे बढ़ते हैं, इसके अथवा में क्या है। Computer operator, programming assistant, COPA, desktop publisher, data entry operator, basic computer, electronic centre, इनमें से किसी भी एक चीज़ में आपके पास दो वर्षीय मल्टी सिलेक्शन पाठ्यक्रम का डिप्लोमा होना अनिवार्य रहेगा। इसके अथवा में और भी कुछ दिया गया है, वह जानते हैं। ITI आई ITI या यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कंप्यूटर या science and engineering information technology में स्नातक या पॉलिटेक्निकल से डिप्लोमा होना ज़रूरी रहेगा। दोस्तों, ये आप पूरा वीडियो आप देखना तो ही आपको समझ में आएगा। हर एक चीज़ का मैं वर्णन कर रहा हूँ अच्छे से। आगे बढ़ते हैं, इसके अथवा में है यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से बीसीए या एमसीए परीक्षा उत्तीर्ण हो तो भी आप फॉर्म डाल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। पोस्ट कार्ड एट, सीधी भर्ती प्रशिक्षण अधिकारी फीटर, फीटर के लिए रहेगा, चौबीस पद है इसमें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसकी शैक्षणिक योग्यता समझते हैं। हाई स्कूल मतलब दसवीं या ग्यारहवीं N C V T S C V T के साथ उत्तीर्ण होना अथवा में हाई स्कूल समतुल्य पुरानी पद्धति के साथ N C V T S C V T के दो वर्षीय डिप्लोमा होना, वेल्डर के लिए फैब्रिकेशन यानी कि फीडिंग या वेल्डिंग सेक्टर में उत्तीर्ण होना, कारपोरेशन ट्रेड के लिए कंस्ट्रक्शन एवं वुडिंग वर्किंग सेक्टर में उत्तीर्ण होना, टर्नर मशीनरीज कंपोजिट सेक्टर में प्रोडक्शन मैनुअल के सेक्टर में होना, टर्नर के लिए प्लांट सेक्टर में होना। इसके अथवा में और भी कुछ दिया गया है। यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से इनमें से कोई सा भी एक चीज़, mechanical engineering, production, mechanical engineering, industry integrated या कोई सा भी एक डिप्लोमा या फिर स्नातक उपाधि, दोनों में से एक चीज़ आपका होना कंपलसरी रहेगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये स्नातक की पूरी डिटेल दी है, या तो स्नातक होना या डिप्लोमा होना, दोनों में से एक चीज़ कुछ भी चल जाएगा। पोस्ट कार्ड नाइन, सीधी भर्ती प्रशिक्षण अधिकारी गणित एवं डाइंग, कुल पद है चौबीस, दसवीं ग्यारहवीं N C V T S C V T से उत्तीर्ण होना अनिवार्य रहेगा, अप्रेंटिस की परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। आगे बढ़ते हैं, इसके अथवा में रहेगा यूजीसी से मान्यता प्राप्त किसी भी यूनिवर्सिटी से डिप्लोमा या डिग्री होना ज़रूरी है। पोस्ट कार्ड टेन, सीधी भर्ती प्रशिक्षण अधिकारी स्टेनो हिंदी टाइप स्कूल पद तीन रहेंगे। इसकी शैक्षणिक योग्यता समझते हैं, मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक या स्नातकोत्तर होना। इसमें मध्य प्रदेश शीघ्र लेखन मुद्र लेखन से सौ वर्ड प्रति मिनट गति से हिंदी शीघ्र लेखन यानी कि टाइपिंग आपका मांगा गया है हंड्रेड हंड्रेड वर्ड पर मिनट के होना अनिवार्य है एवं इसका डिप्लोमा होना अनिवार्य रहेगा। कंप्यूटर में दक्षता के लिए प्रमाण पत्र होना अनिवार्य है। हिंदी टाइपिंग न्यूनतम 20 वर्ड प्रति मिनट के अनुसार आपकी टाइपिंग स्पीड मांगी गई है। इसमें एक वर्षीय कंप्यूटर डिप्लोमा उत्तीर्ण होना कम से कम कंपलसरी रहेगा। विज्ञान प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा हिंदी टाइपिंग आपके 20 मिनट 20 वर्ड पर प्रति मिनट के अनुसार होना अनिवार्य रहेगा। एक वर्षीय कंप्यूटर परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य रहेगा। यूजीसी से मान्यता प्राप्त संस्था डिप्लोमा होना अनिवार्य है। यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से डिप्लोमा होना अनिवार्य रहेगा। D O A C C से प्राप्त अगर इनमें से कुछ भी एक हो तो चलेगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। पोस्ट कार्ड ग्यारह, सीधी भर्ती। यहाँ से आपका अंक तालिका अलग अलग दी गई है इसमें। प्रशिक्षण अधिकारी इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक कुल छः पद, दसवीं ग्यारहवीं N C V T S C V T से उत्तीर्ण होना ज़रूरी। अप्रेंटिस की परीक्षा उत्तीर्ण होना कंपलसरी है। अथवा में इसके दिया है दसवीं दसवीं या ग्यारहवीं मल्टी स्क्रीनिंग का कोर्स दो वर्षीय पाठ्यक्रम होना, इनमें से किसी एक, कोई सा भी एक सब्जेक्ट में स्नातक या डिप्लोमा होना अनिवार्य है। आगे बढ़ते हैं। पोस्ट कार्ड बारह, सीधी भर्ती प्रशिक्षण अधिकारी, डीजल मैकेनिक, कुल पद दस रहेंगे इसमें। शैक्षणिक योग्यता समझते हैं, कुल पद दस है। शैक्षणिक योग्यता दसवीं, ग्यारहवीं S C V T N C V T से होना अनिवार्य है। अप्रेंटिस की परीक्षा होना अनिवार्य रहेगा। मोटर व्हीकल का ड्राइविंग लाइसेंस कंपलसरी रहेगा अथवा में रहेगा दसवीं, ग्यारहवीं किसी भी मल, मल्टी स्क्रीनिंग कोर्सेज के साथ N C V T S C V T दो वर्षीय का ऑटोमोबाइल सेक्टर में लाइट मोटर व्हीकल का ड्राइविंग लाइसेंस कंपलसरी, यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से mechanical mechanical engineering, automobile automobile engineering से डिप्लोमा या स्नातक उपाधि होना अनिवार्य, लाइट मोटर का लाइसेंस होना ज़रूरी रहेगा। आगे बढ़ते हैं। ये पद है आपका पोस्ट कार्ड तेरह, सीधी भर्ती प्रशिक्षण रेफ्रिजरेटर एवं एयर कंडीशनर मैकेनिक के लिए कुल पद तीन, दसवीं ग्यारहवीं N C V T S C V T के साथ मांगा गया है। इसमें भी आपका अप्रेंटिस परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। इसके अथवा में समझते हैं। हाई स्कूल समकक्ष परीक्षा एक दो वर्षीय दो वर्षीय रेफ्रिजरेटर या कंडीशनर का पाठ्यक्रम का होना अनिवार्य है। यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से मैकेनिकल या आरसी से इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी में स्नातक उपाधि या डिप्लोमा होना अनिवार्य रहेगा। आगे बढ़ते हैं। पोस्ट कार्ड चौदह, सीधी भर्ती, प्रशिक्षण अधिकारी ड्राफ्टमैन मैकेनिकल, कुल दो पद है। शैक्षणिक योग्यता दसवीं ग्यारहवीं N C B T S C B T के साथ अप्रेंटिस परीक्षा उत्तीर्ण होना कंपलसरी रहेगा। इसके अथवा में रहेगा यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से इनमें से किसी भी एक चीज़ में स्नातक उपाधि या डिप्लोमा होना अनिवार्य है। आगे बढ़ते हैं। पोस्ट कार्ड पंद्रह, सीधी भर्ती प्रशिक्षण अधिकारी ड्राफ्टमैन सिविल, कुल पाँच पद रहेंगे इसमें। इसकी शैक्षणिक योग्यता दसवीं ग्यारहवीं एनसीवीटी से, एनसीवीटी एससीवीटी से अप्रेंटिस की परीक्षा उत्तीर्ण होना कंपलसरी अथवा में है। यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से इनमें से किसी भी एक में पॉलीकर पॉलिटेक्निक डिप्लोमा या उपाधि होना अनिवार्य रहेगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। पोस्ट कार्ड सोलह, सीधी भर्ती प्रशिक्षण अधिकारी इलेक्ट्रीशियन। अब इलेक्ट्रीशियन में आपके बारह पद दिए गए हैं। शैक्षणिक योग्यता दसवीं ग्यारहवीं N C V T S C V T के साथ। अब इसमें विद्युता परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य रहेगा अथवा में रहेगा इलेक्ट्रीशियन वायरमैन ट्रेड के दो वर्षीय डिप्लोमा होना अनिवार्य रहेगा N C V T S C V T sector से। इलेक्ट्रीशियन सेक्टर में आपका ट्रेड होना अनिवार्य रहेगा। दोस्तों वीडियो को बीच में से ना छोड़ें, आगे बढ़ते हैं इसके अथवा में। यूजीसी से यूजीसी द्वारा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि एवं पॉलिटिकल डिप्लोमा अनिवार्य रहेगा। आगे बढ़ते हैं। पोस्ट कार्ड सत्रह, प्रशिक्षण अधिकारी कंप्यूटर ऑपरेटर एवं प्रोग्रामिंग असिस्टेंट, कुल पद बारह रहेंगे। प्रोग्रामिंग असिस्टेंट कुल पद बारह रहेंगे। शैक्षणिक योग्यता समझते हैं। दसवीं ग्यारहवीं N C V T S C V T के साथ उत्तीर्ण होना अनिवार्य रहेगा। शिक्षुता परीक्षा एवं D R C D I S C C से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से P G D C A होना अनिवार्य रहेगा।
इसके अथवा में ये पीजीडीसीए का आपका होना ज़रूरी रहेगा। ठीक है, इसके अथवा में रहेगा कंप्यूटर ऑपरेटर एवं programming assistant COPA, desktop publisher, data entry operator, basic computer, इनमें से किसी भी सेक्टर में दो वर्षीय मल्टी स्क्रीनिंग का पाठ्यक्रम होना अनिवार्य है। यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से इनमें से किसी एक विषय में स्नातक उपाधि या डिप्लोमा होना अनिवार्य रहेगा। यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय में बीसीए या एमसीए परीक्षा उत्तीर्ण को जो अभ्यर्थी हैं वो भी भर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, पोस्ट कार्ड अट्ठारह, सीधी भर्ती, प्रशिक्षण अधिकारी फीटर, इसमें भी दसवीं ग्यारहवीं N C V T S C V T के साथ उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। आगे बढ़ते हैं, पोस्ट कार्ड उन्नीस, प्रशिक्षण अधिकारी गणित ड्राइंग, कुल पाँच पद, इसमें दसवीं व ग्यारहवीं जो है N C V T S C V T के साथ जो ट्रेड दिया गया है इसमें ड्राफ्ट मैकेनिकल ट्रेड से उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। अप्रेंटिस परीक्षा होना अनिवार्य है। यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से इनमें से किसी एक सेक्टर में डिप्लोमा या डिग्री होना अनिवार्य रहेगा। आगे बढ़ते हैं, पोस्ट कार्ड बीस, प्रशिक्षण अधिकारी स्टेनो हिंदी, कुल एक पद रहेगा। इसकी जानकारी समझते हैं, मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक होना अनिवार्य। इसमें सौ वर्ड प्रति मिनट मिनट के अनुसार आपको टाइपिंग का डिप्लोमा देना अनिवार्य है। कंप्यूटर दक्षता प्रमाण पत्र परीक्षा में सीपीसीटी वैध स्कोर के साथ 20 वर्ड प्रति मिनट के साथ हिंदी की टाइपिंग, यूजीसी से मान्यता प्राप्त डिप्लोमा, यूजीसी से मान्यता प्राप्त यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से डीओएसीसी से डिप्लोमा होना, शासकीय पॉलिटेक्निक पॉलिटेक्निक कॉलेज से मॉडर्न ऑफिस मैनेजमेंट का कोर्स होना अनिवार्य रहेगा। शासकीय पॉलिटेक्निक कॉलेज से मॉडर्न ऑफिस मैनेजमेंट कोर्स होना, राष्ट्रीय व्यवसाय यानी कि N C V T S C V T से कंप्यूटर कोपा होना अनिवार्य रहेगा, यानी कि ये आपका सौ जो है डिप्लोमा होता है, डिप्लोमा होना अनिवार्य रहेगा, तभी आप आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।